अभी हम क्वेश्चन नंबर 8 को डिस्कस करते हैं। क्वेश्चन नंबर 8 के अंदर हमें चार पॉइंट्स गिवन हैं। उन चार पॉइंट्स को हमने ज्वाइन करके ये प्रूव करना है कि ये रेक्टेंगल है। हम ये बात जानते हैं रेक्टेंगल फोर साइडेड फिगर होती है। रेक्टेंगल एक क्वाड्रिलेटरल है। क्वाड्रिलेटरल रेक्टेंगल तब होती है उसके अंदर अगर हम दो कंडीशन को प्रूव कर दें। पहली condition opposite sides are equal, दूसरी condition every angle is of 90 degree. आइए इसको प्रैक्टिकली सॉल्व करते हैं। ये क्वेश्चन दो स्टेप में होगा। पहले स्टेप में हम तमाम साइड्स की लेंथ को निकालेंगे और दूसरे स्टेप में हम एंगल्स को प्रूव करेंगे कि वो 90 डिग्री के हैं। हमारे पास पहला जो पॉइंट दिया हुआ है माइनस सिक्स माइनस फाइव, दूसरा जो पॉइंट है फाइव माइनस फाइव, तीसरा जो पॉइंट है फाइव माइनस एट, चौथा जो पॉइंट है minus six minus eight. Step one, sides इनकी लेंथ, यानी कि ए बी की लेंथ फाइंड करेंगे। A B five plus six square minus five plus five square, यह आ जाएगी फाइव प्लस अलेवन, अलेवन का स्क्वायर वन ट्वेंटी वन और ये कैंसिल हो जाएगा जीरो, यानी कि अलेवन। फिर बी सी निकालें। बी सी के लिए five minus five square minus eight plus five square, तो ये आ जाएगा जीरो और प्लस यहां से थ्री का स्क्वायर नाइन, तो ये थ्री आ जाएगा। C D minus six minus five square minus eight plus eight square और इसके ऊपर स्क्वायर रूट, यह आ जाएगा minus six minus eleven square one twenty one और ये कैंसिल हो जाएगा जीरो, इसका आंसर भी अलेवन। फिर हम निकालेंगे ए डी, ए डी आएगा minus six plus six square Minus eight plus five square cancel zero और ये माइनस थ्री का स्क्वायर नाइन, तो ये आ जाएगा three. This implies opposite sides equal, opposite sides are equal. Step one में हमने प्रूव कर दिया कि अपोजिट साइड्स जो हैं वो इक्वल हैं। अगर इसका रफ सा हम स्केच भी ड्रा कर लें तो कोई इशू नहीं होगा। इसको हम कह सकते हैं ए, बी, सी और डी। अपोजिट साइड्स जो हैं वो इक्वल हैं। अब हमने प्रूव करना है कि ये एंगल जो है ये 90 डिग्री का है, तो हम ये करेंगे कि एक डायगोनल हम देखेंगे और प्रूव करेंगे पाइथागोरस थ्योरम। पहले हम ए सी निकालते हैं। ए और सी को कंसिडर करें तो five plus six whole square plus minus eight plus five, तो ये आ जाएगा five plus eleven, eleven square one twenty one plus nine, तो ये आएगा रूट वन थर्टी। फार्मूला में पुट कर दें इसको, आप कह दें formula number one, one implies A C A B, A B की लेंथ है अलेवन प्लस ये कैंसिल हो जाएगा, ये आएगा one thirty, one twenty one plus nine implies one thirty is equal to one thirty. This implies measure of angle B is of 90 degree. So angles of A, B, C, D are 90 degree.
This implies it is rectangle. हमने स्टेप वन और स्टेप टू की मदद से प्रूव कर दिया कि ये रेक्टेंगल है। अब इस सवाल के अंदर एक बात और उन्होंने पूछी थी, वे कहते थे कि डायगोनल्स जो हैं वो लेंथ के लिहाज से इक्वल हैं या नहीं है। एक डायगोनल की लेंथ तो हमने निकाल ली है, यानी ए सी की लेंथ हमने निकाल ली थी। अब हम बी डी की लेंथ निकालेंगे, तो ये स्टेप थ्री होगा। बी डी, बी डी की लेंथ निकालते हैं, चेक करते हैं कि वो क्या है। बी और डी को कंसिडर करें तो minus six minus five square plus minus eight plus five square और ये स्क्वायर रूट है। दिस इम्प्लाइज बी डी की जो लेंथ है वो है 121 और ये 9, यानी कि root 130। This implies A C diagonal equal है बी डी डायगोनल के। ये डायगोनल जो बी डी है ये इक्वल है, तो ये प्रूव हो गया कि डायगोनल्स जो हैं वो लेंथ के लिहाज से इक्वल हैं। Thank you.